है है एलो स्टुडेंट्स आपके आपके अपने यूटूब चनल टोटल एकाउंट 10C पर एक बार फिर स्वागत है और आज हम लोग इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे बीकॉम ठीक है बीकॉम फर्स समेस्टर मैं आपके लिख दे रहा हूं बीकॉम सभगे के लिख देंगे और हुए इस तो इस वेक के अंदर आज हमारा था में मैं लोग कोस्चन सोल कर रहा हूं ठीक है long questions को हम लोग solve कर रहे हैं और आज हमारे सामने question number है 10 ठीक है इससे पहले के जो question है वो मैंने part 1, part 2 and part 3 के अंदर solve कर चुका हूँ तो चलिए हम लोग देखते हैं कि question क्या था question number अगर 10 की बात करें तो question number 10 में क्या दिया हुआ है in the following कुछ यहां पर group data दिया हुआ है और यह कहा है X X क्या है are the middle value कि X क्या है middle value है और एक class interval and C is the assume mean if an mathematical mean कितना है 35.84 find class interval ठीक है क्या निकाना है class interval में हिंदी में बोल के बता देता हम आपको हिंदी में ही कहा गया है कि निमनांकित वर्गिकर्द समंकोस में X जो X है वरगरांतरों का मद्धे मुले और C कल्पित मात है क्या रहा है कि जो X है वो mid value है और जो अपना C है वो assume mean की कल्पित मात है और यहां पर हमें जो given है तीसरा point यह given है कि earth medical mean 35.84 है तो हमें क्या निगाना है class interval तो देखे इस तरह के जो question है इस पर कोई ही method नहीं लगीगा ऐसा question हमें book के अंदर बहुत कम देखने को मिलता है ठीक है बिर्कुली हटके question exam के अंदर आया था ऐसे question की बच्चे बहुत ही कम है जो है practice करके जाते है तो हम लोग देखेंगे कि इस question को जो इस तरह की question उन्हें कैसे sold किया जा सकता है तो चलिए देखे सबसे पहले हैं आप एक question given है x-c x-c – 21 – 14 और – 7, 0, 7, 14, 21 and total उसके बाद 2, 12, 19, 29, 2, 20, 13, 5 and total कितने हैं 100 तो यह question था अब मैं इस question को sold करता हूं सबसे पहले मैंने चार column बनाएं एक दो तीन और चार तो चार column है उसके बाद सबसे पहले मैंने column को नाम रखा है x-c और second वाले का F इसे copy कर लिया है अब यह देखिए हम लोग से बात करेंगे question को solve करने की किस तरह से question को solve किया जा सकता है उससे पहले मैं आप लोगों के सभी से साथ request करना चाहूंगा चैनल को subscribe जरूर कीजएगा जदस जदा आपके जो friend है उन्हें share कीजएगा ठीक है चलिए हमें क्या चाहिए आपने सुना कि हमें देखो यहां पर क्या निकालना है एक तो हमारे पास एजूं नहीं है इसके अंदर ठीक है क्या नहीं है एजूं मिन लेकिन यहांन पर dx क्या है है d x ठीक है तो आप लोग क्या करेंगे कि इन दोनों की multiply करेंगे ठीक है x-c जिसे मैंने बोलना है d x d x की multiply किसके साथ करेंगे f k तो देखिए जो x-c है इस पुरे का नाम क्या है d x और इसकी multiply किसके साथ करेंगे f k तो चलिए करिए देखिए minus 21 की multiply 2 से करेंगे तो कितना आएगा यह आएगा अपना चुदा दूनी 42 ठीक है minus k 42 और उसके बाद 14 की multiply 12 के साथ करेंगे तो कितना आएगा minus 168 उसके बाद 7 की multiply 19 के साथ करेंगे तो कितना आएगा माइनस 133 उसके बाद 0 के साथ करेंगे 0 7 की multiply 20 के साथ करेंगे तो कितना आएगा 14 पलस 140 और उसके बाद 14 और 13 की multiply करेंगे तो कितना आएगा पलस 182 और उसके बाद 21 की multiply 5 के साथ करेंगे तो कितना आएगा पलस 105 तो यह आ गया फिर अप लोग क्या करेंगे इसका total करेंगे किसका f dx का तो उसके लिए कि समिशन और df dx फिक है यह सब लोग जो माइनस के हैं अलग से प्लस करने और प्लस वाले अलग से प्लस करने तो यहां तक आप लोगों की सवज्व में आ गया होगा कि 84 इसको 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 अंदर कैसा है अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप जी कमेंट करके बता सकते है मैं अगले कोईशन के अंदर वो आपके डाउट क्लियर कर देंगे तो यह अपना कितना आ गया है 84 उसके बाद उसके बाद हम लोग क्या करेंगे फोर्मुले का यूज करेंगे फोर्मुला क्या है अपना एक्स बार का अर्थमेटिकल मीन एक्स बार का फोर्मुला होता ह कितना 35.84 एक वैलू मैं पता नहीं है और सिग्मा FDX की वैलू कितनी है 84 यह अपना 84 है N एन कितना है 100 तो एन कितना है 100 से डिवाइड करेंगे तो यह वच्छों आएगा 35.84 और यहां पर एक जब से डिवाइड करेंगे तो आएगा 0.84 इस 84 को हम इधर लेके आएंगे 35.84 माइनस 0.84 इस एक वैलू कितनी निकल के आएगी 35 यह बताएगी यहां तक से मैं आप लगों की कि ए की जो वैलू है वो कैसे निकल करके आई है ठीक है तो हमने क्या मिल गया अभी तक हमें एक पाइंड आउट कर चुके हैं उस उसके बाद कैसे करेंगे को यहां पर एक गई पर निकल के आघी अभी मैंने आपको स्देशिय सपहले पर्मुला बताया था है कि यह फौर्मुला Amson's का होता है GYM-E Duty लेकिन कफ वाले कि हम लोग जो एक जो एजुम्माइन है इसे कहते हैं कि में कि रहेकिन लेकिन World कुष्ण वाला कहरा है कि मैं कहँगा एससे कंगे कwen會 के इसे हम लोग C भी कह सकते हैं तो formula क्या बना X-C ठीक है X-C और मुझे इस question के अंदर क्या find out करनी है values मुझे इस question के अंदर क्या निकालना है X ठीक है तो कैसे देखी हम लोग X को कैसे find out करेंगे mid value ठीक है X किसे कहते है mid value को तो mid value आप लोग किस तरह से find out कर सकते हैं बहुत ही जी है बहुत आसान esthetics को समझना और करना देखें DX ठीक है DX की value मुझे पहले से given है यह सारे DX है यह क्या है यह सब validity DX है उसके बाद मुझे A पता ही चल गया कितना है 35 मैं इतकर करके दिखाऊंगा आपको देखें पहले मैं थोड़ा से ही से solve करता हूँ DX जो अगर मैं यह जो A है इधर लेके आजाओ तो किसका हो लेगा प्लस का प्लस A is equal to X यह मैंने पहले equation थी इस equation को convert किया है इसी बात को ऐसे भी लिखा जा सकता है अगर A को प्लस कर दो तो मुझे क्या मिल जाएगा क्या मिलेगा X मिलेगा X क्या है मिड़ वेल लुका काम करेगी चलिए देखो मैं एक दो करके दिखाता हूँ आपको DX मेरे equation के अंदर मुझे DX कितना दिया हूँ है 21 उझे DX कितना दिया हूँ है 14 मुझे DX कितना दिया हूँ है 7 0 और उसके बाद उसके बाद है प्लस 7 प्लस 14 और प्लस 21 यह में वैसी रख ली working note बना के करा रहा हूँ हूँ आपको उसके बाद इसमें प्लस करना है क्या प्लस करना है A ठीक है एक साथ सभी आंसर मीरेंगे बहुत आसान है स्टेटिक्स हो समया देखे 35 प्लस के हैं और माइनस के कितने हैं 21 तो कितने हो गया 29 और 5 ठीक है तो कितने होगे प्लस के 14 तो देखें पहले वाले का आंसर कितना है 14 यहाँ प्लस करेंगे और यहां पर 0 को माइनस करेंगे तो कितना रहेगा पलस के 35 रहेगा साथ को प्लस करेंगे तो कितना आएगा 42 डिया लिस और यह हो गया अपना 47 ठीक है वो सुरी 49 नंचस और नंचस में यहां पर कितना हो जाएगा 6 और 5 56 ठीक है यह आगे आपका 56 तो सारी वेलु मैंने निकाल दी है किसकी X की वेलु आप किसी को बता सकते हैं और X क्या होता है ठीक है तो हमें क्या पता चल गी है मिड वेलु हम लोग उठाएंगे इसे का रख देंगे मिड वेलु में तो देखें कितना आसान है आप लोग भी निकाल सकते हैं मैं एक बार फिर से इधर लेके आ गया हूं ठीक है उधर खाल ली एक्स रह गया तो हम लोग से प्लस करेंगे तो मैंने सारी लिख दिए की बार में समझने के लिए बढ़िए जो मुझे गीवन है और ए जो मैंने ही से फाइंड आउट किया है ठीक है डी एक्स जो मुझे गीवन था कोशन के अंदर यह रहां डी एक्स पूरा लगा हुआ है और उसके बाद ए यह मैंने यहां से फाइंड आउट किया है यह मैंने इसके साथ प्लस कर दिया यह माइनस के यह प्लस के ज्यादा है तो 14 इस तरह से सभी के आंसर आ चुके हैं और उठाग आंसर यहां पर रख देंगे कि पूरा पेपर सोल करेंगे और आपको हमारे वीडियो कैसी लगती है उसके बाद देखेंगे क्लास इंट्रवल कैसे निकलता है कि आप इन मेंसे दो में से कोई भी डिफ्रेंस देलों किसी के बीच में किसी के बीच में भी डिफ्रेंस लो वही क्या होगा क्लास इंट्रवल पहला आंसर यह है मेरा और दूसरा मुझे क्लास का इंट्रवल क्या क्लास का इंट्रवल तो कैसे करेंगे ठीक है सी आई क्लास इंट्रवल दोन्हों का डिफ्रेंस लेने के 21 माइनस 14 तो कितने रहे वही साथ ठीक है तो साथ क्लास इंट्रवल तो साथ क्या है वरगों का अंतराल है यह इसका कोशन का आंसर है आप जरूर कमेंट करके बताइए कि आपको यह वीडियो कैसी लगी इस वीड काथ होगी तेगा इस थेंक्स वरोची